देख रहे हैं Digital Advice. रात की नौ बजे वाली क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। देखना मत भूलिए, रोज रात नौ बजे Online Test, ठीक है। और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए जिनका अक्टूबर और नवंबर में पेपर है ट्रिपल सी का, ठीक है, वो भी इस क्लास को ज़रूर देखें, इंपॉर्टेंट है उनके लिए, ठीक है। और जो लोग देख रहे हैं उनकी जिम्मेदारी है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक क्या करें, इसको शेयर करें, ठीक है भाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। पी टू पी का पूर्ण रूप होगा A option peer to peer, B option peer to peer, C option public to public, D option none of the above. तो बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है, ठीक है। क्या है, पीयर टू पीयर इसका राइट आंसर होगा। पी टू पी का full form peer to peer. और पी टू पी की बात करेंगे तो ये नेटवर्क का पार्ट है। नेटवर्क का क्या है, पार्ट है। नेटवर्क में दो आर्किटेक्चर होते हैं, एक क्लाइंट सर्वर, दूसरा पीयर टू पीयर। क्लियर है, एक क्लाइंट सर्वर और दूसरा पीयर टू पीयर। क्लियर है। Next question, question number two, net banking में सिक्योर लेन देन करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? नेट बैंकिंग में सिक्योर लेन देन करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? A option OTP, B option QR code, C option pin number, D option none of the above. तो क्या होगा इसका राइट आंसर बताइएगा। फाइव सेकेंड है आपके पास। जी हाँ, इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ओटीपी होगा। क्लियर है, राइट आंसर क्या होगा, ओटीपी, ठीक है। कभी भी हम ऑनलाइन पेमेंट कर रहे होंगे तो ओटीपी आएगा ही आएगा, ठीक है। ओटीपी वेरीफाई करता है भाई रजिस्टर्ड मोबाइल से, ठीक है, जिसका अकाउंट है, ठीक है, उसको क्या करता है, वेरीफाई करता है, ठीक है। तो सिक्योरिटी की जब भी बात आएगी तो ओटीपी यूज होता ही होता है, चाहे आप कार्ड के थ्रू पेमेंट कर रहे हो, नेट बैंकिंग के थ्रू कर रहे हो, क्लियर है, तो वहां पर क्या होगा, ओटीपी आएगा ही आएगा। Next question, question number three, प्रत्येक वेब पेज का यूनिक एड्रेस होता है जिसे कहते हैं। प्रत्येक वेब पेज का यूनिक एड्रेस होता है जिसे कहते हैं। A option IP address, B option domain, C option URL, D option hyperlink. तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा।
जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा answer number C URL. Clear है? वेब पे जो इंटरनेट होता है उस पर प्रत्येक वेब पेज का क्या होता है? यूनिक एड्रेस होता है जिसे यूआरएल कहते हैं। ठीक है, और यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है ये आपका होमवर्क रहेगा। यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है ये आपका क्या रहेगा? होमवर्क रहेगा। ठीक है, next question, question number four, Impress का मिनिमम जूम होता है। A option ten percent, B option five percent, C option twenty percent, D option forty percent. तो राइट आंसर क्या होगा बताइएगा, फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। जी हाँ, इसका राइट आंसर क्या होगा? फाइव परसेंट। क्या होगा? फाइव परसेंट इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है? इम्प्रेस का मिनिमम जूम कितना होता है? फाइव परसेंट होता है। ठीक है, याद कर लीजिएगा, पूछा गया है, अगस्त में भी आया है और सितंबर में भी आया है। इम्प्रेस का मिनिमम जूम फाइव परसेंट होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कि दोनों बार। ठीक है, अगस्त में भी आया और सितंबर में भी आया है। क्लियर है? Next question, question number five, computer की वर्ड लेंथ नापते हैं। A option byte, B option bits, C option metre, D option centimetre. Five second है, बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। कंप्यूटर की वर्ड लेंथ नापते हैं तो बताइएगा कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा। जी हाँ, इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, बिट्स। ठीक है, कंप्यूटर की वर्ड लेंथ किसमें नापते हैं? बिट्स में। ठीक है, कंप्यूटर की वर्ड लेंथ किसमें नापते हैं? बिट्स में। ठीक है, कई बार हम सुनते होंगे कि कंप्यूटर 32 बिट पे है या 64 बिट पे है। ठीक है, 32 बिट पे है या 64 बिट पे है। ठीक है, तो वहां पर जो वर्ड लेंथ वही है, 32 बिट हो सकती है या तो वर्ड लेंथ क्या होगी, 64 बिट्स होगी। क्लियर है? दो ही होते हैं, या तो 32 बिट्स या तो 64 बिट्स। ठीक है, next question, question number six, internet कौन सी स्विचिंग का प्रयोग करता है? A option packet switching, B option circuit switching, C option hybrid switching, D option all of the above. Internet कौन सी स्विचिंग का प्रयोग करता है? A option packet switching, B option circuit switching, C option hybrid switching, D option all of the above. तो बताइएगा कौन सा राइट आंसर होगा। फाइव सेकेंड्स है आपके पास।
जी हाँ, इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? पैकेट स्विचिंग होगा। ठीक है, इंटरनेट कौन सी स्विचिंग का यूज करता है? पैकेट स्विचिंग का। और ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत बार पूछ चुके हैं, ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्या कर चुके हैं, बहुत बार पूछ चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, वेबसाइट के फर्स्ट पेज को कहते हैं। A option first page, B option master page, C option home page, D option all of the above. Website के फर्स्ट पेज को क्या कहते हैं? A option first page, B option master page, C option home page, D option all of the above. तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी होगा, home page. Option number C क्या होगा इसका राइट आंसर होगा। आंसर क्या होगा? Home page. वेबसाइट के फर्स्ट पेज को होम पेज कहते हैं। नेक्स्ट, प्रत्येक पेज की शुरुआत होती है। ठीक है, यहाँ पर वेब पेज की शुरुआत किससे होती है? वेब पेज मिस हो गया है, कोई बात नहीं। प्रत्येक वेब पेज की शुरुआत किससे होती है? A option H T N L, B option T C P, C option H T T P, D option all of the above. प्रत्येक वेब पेज की शुरुआत किससे होती है? ये ध्यान रखिएगा, प्रत्येक वेब पेज की शुरुआत किससे होती है? यहाँ वेब पेज मिस हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। प्रत्येक वेब पेज की शुरुआत किससे होती है? A option H T N L, B option T C P, C option H T T P, D option all of the above. तो बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आपका? जी हाँ, इसका राइट आंसर होगा एच टी टी पी। हर एक वेब पेज से पहले क्या लगा हुआ मिलता है भाई हम लोगों को? एच टी टी पी लगा हुआ मिलता ही मिलता है। मतलब हर एक वेब पेज जब हम नेट चला रहे होते हैं, सर्फिंग कर रहे होते हैं, तो कोई भी वेब पेज ओपन होता है तो उसके शुरुआत में, बिगनिंग में अपने आप ही ये जुड़ जाता है, हमें जोड़ने की जरूरत नहीं है। या तो एच टी टी पी होता है या तो एच टी टी पी एस होता है। ठीक है, एच टी टी पी होगा या फिर H T T T P S होगा। ठीक है, यहाँ पर एस लास्ट में क्या हो जाता है, जुड़ जाता है, और वहां पर एस का मतलब सिक्योर होता है। एस का मतलब क्या होता है, सिक्योर होता है। ठीक है, या तो एच टी टी पी होगा या एच टी टी पी एस होगा। ठीक है, क्लियर है। तो हर एक यू आर एल या वेब पेज के एड्रेस की शुरुआत किससे होती है, एच टी टी पी से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, कैलसी में अधिकतम कितनी सीटें जोड़ सकते हैं? A option ten thousand, B option one thousand, C option five thousand, D option three hundred. तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा।
फाइव सेकेंड्स हैं आपके पास। इसका राइट आंसर क्या होगा? ए ऑप्शन राइट होगा। ए ऑप्शन क्या होगा? राइट आंसर होगा। टेन थाउजेंड होती है। कैल सी में अधिकतम हम कितनी सीट्स ऐड कर सकते हैं? टेन थाउजेंड। क्लियर है? कैल सी में हम अधिकतम कितनी सीट्स ऐड कर सकते हैं? टेन थाउजेंड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन ये और ये लास्ट क्वेश्चन है आज के Online Test का। निम्नलिखित में से कौन सा कैर फंक्शन नहीं है? मतलब कौन सा कैरेक्टर फंक्शन नहीं है, स्ट्रिंग फंक्शन नहीं है, तो बताइएगा इसमें से। A option len function, B option char function, C option PMT, D option none of the above. तो बताइएगा सर इसमें से कौन सा कैर फंक्शन नहीं है। फाइव सेकेंड्स है आपके पास। जी हाँ, इसका राइट आंसर जो होगा वो सी होगा, पीएमटी फंक्शन कैर फंक्शन नहीं है। पीएमटी का यूज क्यों करते हैं ये कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। पीएमटी का यूज जो होता है वो ईएमआई निकालने के लिए क्या करते हैं, करते हैं। पीएमटी का यूज क्यों करते हैं? ईएमआई निकालने के लिए करते हैं। ठीक है, तो पीएमटी फंक्शन फाइनेंशियल फंक्शन है, कैर फंक्शन नहीं है। जबकि लेन और कैर फंक्शन क्या है, ये कैरेक्टर फंक्शन ही है। ठीक है, तो पीएमटी कैर फंक्शन नहीं है। पीएमटी कैसा फंक्शन है? फाइनेंशियल फंक्शन है। क्लियर है? तो ये थी आज की क्विज। किसी क्वेश्चन में आपको डाउट हो या कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp Number मिल जाएगा, तो आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। ठीक है, ट्रिपल सी या नेलिट से रिलेटेड कोई भी कोर्स हो, ओ लेवल ए लेवल, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। ठीक है, एडमिशन हो, एग्जामिनेशन हो, किसी से भी रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है तो आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और कॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ठीक है, लाइक करिए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए, जिससे जो नए वीडियो आए उनका नोटिफिकेशन आपको क्या हो जाए, मिल जाए। ठीक है, और शेयर करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। ठीक है, कंजूसी नहीं करना, कंजूसी नहीं करना है किसी को। ठीक है, शेयर करिए भाई। क्लियर है, मेहनत की जा रही है, ठीक है, आपको अच्छा कंटेंट दिया जा रहा है, तो शेयर तो बनता है। ठीक है, तो ज्यादा से ज्यादा लोग क्या करिए, शेयर करिए, जिससे जिन लोगों के पास पहुंचेगा उनको भी क्या होगा, फायदा होगा। ठीक है, तो इसलिए ज्यादा से ज्यादा क्या करिए, शेयर करिए, कंजूसी नहीं भाई, कंजूसी नहीं। ठीक है, तो कल मिलेंगे नेक्स्ट Online Test में रात नौ बजे। ठीक है, भूलिएगा नहीं, रात नौ बजे। ठीक है, तो कल मिलते हैं next online test. Good bye.